नमस्कार, आप देख रहे हैं on the spot twenty four. Sahibganj जिले में ईडी के द्वारा लगातार छापेमारी जारी है और लगभग डेढ़ दर्जन व्यवसायियों के घर पर छापेमारी की जा रही है। लेकिन इस बीच जो एक बड़ी खबर सामने आई है कि बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को ईडी ने उत्तराखंड में हिरासत में लिया है और उसे दिल्ली ले जाकर पूछताछ करने वाली है। वहीं यह जानकारी मीडिया के हवाले से दी जा रही है। दूसरी ओर यह जानकारी गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने ट्वीट के माध्यम से दी है। उन्होंने कहा है कि पंकज मिश्रा ईडी की कार्रवाई से भयभीत होकर ठंडे ठंडे वादियों में घूम रहे थे और इसी ठंडे वादियों में ईडी ने उन्हें हिरासत में लिया है। वहीं सबसे बड़ी बात है कि जिस प्रकार से प्रवर्तन निदेशालय ने साहिबगंज में उन्नीस जगहों पर एक बैग छापेमारी की है, जिससे पूरे ज़िले में हड़कंप मच गया है। लेकिन बरहेट विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा को हिरासत में लेने की बात जो सामने आ रही है वह कई मीडिया हाउस से आ रही है और मुख्य रूप से गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे के ट्वीट के माध्यम से लोगों को यह जानकारी मिली है। वहीं सबसे बड़ी बात यह है कि अभी तक ईडी के द्वारा किसी प्रकार की कोई आधिकारिक पुष्टि पंकज मिश्रा को हिरासत में लेने की बात जो सामने आ रही है वो अभी तक आधिकारिक पुष्टि नहीं हो पा रही है।